दोस्तो दोस्तो आज हम आपको लेकर के चलने वाले हैं उत्तरफदेश मत्थुरा जिले के पुरंदावन ट्रेम मंदिर में तो दोस्तो सबसे पहले मैं आप चिकाऊंगा कि वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिजे तो दोस्तो मैं यहां का सारा का सारा जो है दिखाने वाला हूं तो वीडियो को सुर्वास से लेकर लाश्ट तक देखिएगा तो यहां पर आपको काफी चहल पहल मिलने वाली है तो आप अपना मास्क जो है वो जरूर लगाए रखें चलिए मैं आपको सारा का सारा यहां पर जो भी है जहाकियां जितनी भी ज जाकियां है मैं आपको सब दिखाऊंगा आप यहां पर देख सकते हैं और यह काफी अच्छा मंदिर है और यह मंदिर मैं आपको बता दू यह लगभग ग्यारा वर्स में जो मंदिर है वो बन करके तयार हुआ था और जो इसकी लागत आय थी वो लगभग सौ से डेड़ स करोड रुपए के आसपास की है यह आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर काफी मनमोहग जाकियां हैं यह देखे मंदर काफी भव मंदिर है और जो इस पर संगमरमर लगा हुआ है सफेद इटैलियन संगमरमर लगा हुआ है यह आप यहां पर देख सकते हैं काफी भव मंदिर की दिवाल पर मिल जाएगा तो यह आप यहाँ पर देख सकते हैं यह देख लिए काफी सुन्दर और सफीद संग्मरमर से बना हुआ है तो और भी सुन्दर लग रहा है यह आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको काफी चहल पहल मिलने माली यह देखिए यह देख सकते मन्दिर को देखकर यह आप इसकी भविता का अंदाजा लगा सकते हैं कि कि इतना भवय मन्दिर है इसलिए मैं आपको पास से जल करके दिखा देता हूँ यह देख लीजिए यहापर यहाँ पर जो भी राधा कृश्मीजी का जो भी यहाँ पर जीवन था उनके बारे में को फालू करना मत भूलिएगा और यह आप देख सकते हैं और साथ ही साथ में जो वीडियो को यूटूब पर देख रहे हैं वो जा करके हमारे पेज को फालू कर लें क्यूंकि हम जो भी लाइब वीडियो होती हैं वो फेस्बुक पर ही करते हैं तो आप क्रपया वहां पर जा जगदगुरु यह देख लिजी जगदगुरु यह देखिए यहां पर क्रश्नी जी बैठे हुए उनके साथ में ग्वाले भी बैठे हुए हैं यह आप यहां पर देख सकते हैं तो दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा और इसी उसकी जहाकी है यहां पर और काफी अच्छी लग रही है यहां पर यह आप देख सकते हैं यहां पर जो भी जहाकी बनाई गई हैं वो काफी सुन्दर और मनमोहक हैं और मैं तो कहूंगा एक बार आप जरूर जाएगा देखके आईगा यह देखिए अपनी एक उंगली पर रखें हुए हैं तो चलिए मैं थोड़ा सा और पास चल करके आपको दिखाता हूं ताकि आप अच्छी तरीके से देख लें यह देख लीजिए एक शिंगी से अपने उठाय हुए हैं गोगरधन परवत यह आप देख सकते हैं और जो सभी ग्वाले हैं और जो हैं गाउं के लोग हैं वह यहाँ और नीचे हैं यह देख सकते हैं वो भी अपनी लाठी लगा यह देख करबालू है नहीं रधा क्रदाकरष्णी जी बैठे हुए हैं तो कि देख सकते हैं आप यह पर दोस्तों अगर आपको फोटो चाहिये हैं तो वह आपको हमारे हिंदूस्तानी फं पर ही मिल पाएंगी तो आप वहां पर जा करके फोटो जोंहां से ले सकते हैं यह देख लीजिए आप यह है आपका प्रेम मंदर और मैं आपको बता दूँ आप मंदर परिसर के अंदर मोबाइल कैमरा नहीं ले जा सकते हैं मंदर परिसर के अंदर आप मोबाइल कैमरा नहीं ले जा सकते हैं यह देख लिए आपका जो मंदर का परिसर है वो कुछ इस तरीके का होने वाला है मंदर के बाहर आप कुछ भी लीजे फोटो वीडियो आप कुछ भी ले सकते हैं लेकिन मंदर के अंदर यहाँ पर अंदर जा करके आप फोटो वीडियो नहीं ले सकते हैं यह आप याद रखिएगा यह देखिए तो चलिए हम लोग और आगे चलते हैं वो यहाँ पर देख सकें और साथी साथ कमेंट करके जरूर बताईएगा कि यह आपको वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा है तो भी बताईएगा अगर खराब लगा है तो भी बताईएगा कमेंट करके कि यह वीडियो में कहां पर कमी रही यह आप देख सकते हैं आपर यह काफी अच्छी खाकिया बनाई कई है यहां पर है है यह देखके यहां पर चल करके आपको दिखाते हूँ यह देख लेज्यέ काफी अच्छा और भव मंदिर है प्रेम मंदिर तो मैं तो कहूंगा एक बार आप जरूर जाए देख करके आईए काफी अच्छा मंदिर है यह देख लिजिए आप यहाँ पर यह देखिए यह आप यहाँ पर देख सकते हैं देखिए खाना खिलाते हुए, देखिए क्रश्म जी को खाना खिलाते हुए, तो चलिए हम लोग और आगे चलते हैं, ये देखिए राधा क्रश्म जी जूले में जूलते हुए, दोस्तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, फ्लीस कमेंट करके जरूर बताईएगा, और साथ ही तरीके के धेर साड़ी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में